हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका स्टडी हैक चैनल पे। मैं आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी तैयारी में जोरों शोरों से लगे होंगे। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं एक नई सीरीज जिसमें मैं आपको Blackbook के सारे वोकैब पढ़ाऊंगा, वो भी आसान ट्रिक्स और नेमोनिक्स के साथ, यूजिंग पिक्चर टेक्निक। ठीक है, पिक्चर टेक्निक आपको पता होगा क्योंकि मैंने इससे पहले भी एक सीरीज कराई थी जिसमें मैंने आपको पिक्चर टेक्निक से बहुत सारे वोकैब बताए थे। ठीक है, तो आज की क्लास में हम बात करेंगे वन वर्ड की। ठीक है, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन होने वाला है। तो चलिए बिना देरी के शुरू करते हैं अपने क्लास को और जानते हैं कि आज का पहला वन वर्ड कौन सा है। ठीक है, तो आज का जो पहला वन वर्ड है वो है क्या, एब्टॉर। ठीक है, इसका जो प्रोनाउंसिएशन होता है वो क्या होता है, एब्टॉर। ठीक है, एब्टॉर मतलब क्या होता है, कसाई खाना। ठीक है, आपने देखा होगा कसाई खाना तो कैसी जगह होती है, a place where animals are slaughtered for consumption of food. ऐसी जगह जहां पे जानवरों को काटा जाता है। क्यों, उसका मेन पर्पस क्या है कि कंजम्पशन ऑफ फूड हो। ठीक है, आप लोगों ने देखा होगा कसाई खाना, बूचड़ खाना जिसको बोलते हैं। ठीक है, तो आप लोग फटाक से बता दो कि एवेटर का पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है। ठीक है, इसका पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है, ये एक क्या है, verb है। ठीक है, आपको इस पिक्चर से याद रहेगा, ध्यान रहेगा कि एब्टॉर मतलब क्या होता है। और इसका प्रोनाउंसिएशन भी मैंने लिख दिया है, तो इसका जो करेक्ट प्रोनाउंसिएशन होता है वो क्या होता है, एब्टॉर। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है अबॉट। अबॉट मतलब क्या होता है, मठ गुरु। तो जो मठ के सबसे सुपीरियर होते हैं उन्हीं को क्या बनाया जाता है, मठ गुरु। ठीक है, the superior of a monastery. ठीक है, मॉन्स्ट्री के जो सुपीरियर होते हैं उन्हीं को क्या बनाया जाता है, मठ गुरु। उन्हीं को बोलते हैं हम लोग मठ के क्या है, ये गुरु। ठीक है, जैसे क्रिश्चियन वगैरह में देखा होगा आपने कि पोप होते हैं। ठीक है, पोप के बारे में सुना होगा। तो फटाक से बता दो कि अबाउट जो है इसका पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है, फटाक से बता दो। तो अबाउट क्या है, एक नाउन है। ठीक है, आप देख पा रहे हो इस पिक्चर को। ठीक है, तो आपको इस पिक्चर से रिलेट करके चीजें लंबे समय तक याद होगी, इसलिए मैंने इस पिक्चर को यहाँ पे डाला है। ठीक है, आप रिलेट कर पाओगे कि अबाउट मतलब क्या था, मठ गुरु। मठ गुरु कौन थे, जो सुपीरियर होते हैं। जैसे पोप को ध्यान में रखो कि वो क्या थे, सुपीरियर है किसके, तो मॉन्स्टर के। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है एब्रेविएशन। एब्रेविएशन मतलब क्या होता है, संक्षेपण। ठीक है, a shortened form of a word और ए फ्रेज। ठीक है, शॉर्ट फॉर्म होता है किसी भी वर्ड का या फ्रेज का, उसी को क्या बोलते हैं हम लोग, संक्षेपण या एब्रेविएशन। ठीक है, जैसे कि आपने देखा होगा कि हम लोग पूरा मिस्टर नहीं लिखते हैं, एम स्मॉल आर डॉट लिख देते हैं। ठीक है, कॉर्पोरेशन के लिए कॉर्प लिख देते हैं, न्यूयॉर्क के लिए एन वाई का यूज करते हैं। ठीक है, तो ये क्या होता है, एक प्रिसाइज फॉर्म होता है, आप बोल सकते हो इसको शॉर्टेन कर देते हैं। ठीक है, तो फटाक से बताओ कि एब्रेविएशन का पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है।
ठीक है, तो एब्रेविएशन का पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है, ये भी एक क्या है, नाउन है। ठीक है, आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो नेक्स्ट की तरफ चलते हैं कि एब्रेविएशन मतलब संक्षेपण करना। ठीक है, आप बहुत बर्बर हो गया, अब इसको क्या करो, छोटा करो, प्रिसाइज करो और बताओ कि मामला क्या था। ठीक है, आप ऐसे नेमोनिक्स याद कर सकते हो, एब्रेविएशन की बहुत बर्बर हो गई, अब इसका संक्षेपण बताओ, क्या बताओ, प्रिसाइज चीज बताओ। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है एब्डिकेट। एब्डिकेट मतलब क्या होता है, पद त्यागना। ठीक है, to give up one's authorities और थ्रोन। ठीक है, जब आप अपनी अथॉरिटी को या फिर अपने सिंहासन को त्याग देते हो, ठीक है, उसी को बोलते हैं एब्डिकेट। ठीक है, इसके सिनोनिम्स क्या हो सकते हैं, रेनाउंस, सरेंडर, गिव अप। ठीक है, आप गिव अप कर देते हो। अगर आपने गेम ऑफ थ्रोन्स देखा होगा तो ये किसके पीछे भागता रहता है, तो ताज के पीछे, ठीक है, सिंहासन के पीछे भागता रहता है। तो वहीं पे एक मीम है कि I was in the bathroom, I did not abdicate, कि मैं तो बाथरूम में था, मैंने अभी पद का त्याग नहीं किया, तुम तो पहले से आके मेरे सीट पे बैठ गई हो। ठीक है, तो ऐसे स्टोरी से रिलेट करोगे तो चीजें आपको लंबे समय तक याद रहेगी। ठीक है, ये ऐसे भी याद कर सकते हो कि अब तुम्हें मुझसे दिक्कत होने लगी, एब्डिकेट, मुझसे दिक्कत होने लगी तो अब मैं क्या करूंगा, अब मैं पद को त्याग दूंगा। फटाक से बता दो कि एब्डिकेट का पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या होगा। तो इसका पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है, ये verb है। कौन सा verb है, तो ट्रांजिटिव verb है। ठीक है, आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ। जैसे आप रिलेट करके याद करोगे, ठीक है, अपने नेमोनिक्स बनाओगे तो चीजें आपको लंबे समय तक याद रखेगी। ठीक है, तो मैं यहाँ पे आपकी हेल्प कर रहा हूँ कि एक नेमोनिक्स बता रहा हूँ कि आप ऐसे करके भी बना सकते हो और चीजों को लंबे समय तक याद कर सकते हो, ताकि आपका वोकैब पे अच्छे से कमांड हो जाए। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है एब्डिकेशन। एब्डिकेशन मतलब क्या होता है, पद त्याग। ठीक है, तो वो verb था, एब्डिकेट क्या था, verb था। ठीक है, बात वही है, act of giving up the throne, उसी को बोलते हैं एब्डिकेशन। ठीक है, इसका पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है, फटाक से बताना। तो वो verb था और ये क्या है, नाउन है। ठीक है, याद रखना एब्डिकेट जो क्या है वो verb है और एब्डिकेशन जो है वो नाउन है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है एबरेशन। एबरेशन मतलब क्या होता है, असामान्य। ठीक है, असामान्य कैसे होगा, जब कोई भी चीज किसी पाथ से या किसी कोर्स से क्या हो जाए, डेविएट हो जाए, ठीक है, एबनॉर्मल हो जाए, ठीक है, उसमें डेविएशन आ जाए, उसी को बोलते हैं एबरेशन। ठीक है, असामान्य चीजें सामान्य ना हो, ठीक है, deviation from the right course, उसी को बोलते हैं एबरेशन। बात कर ले इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की, तो फटाक से बताओ कि एब्रेवेशन क्या है। ठीक है, तो एब्रेवेशन क्या है, एक ये भी नाउन है।
तो जैसा कि आपने देखा होगा कि अगर आप कहीं पे एक प्रिज्म या लेंस रख दे तो अगर व्हाइट लाइट जा रही है या येलो लाइट जा रही है सन की, तो वो क्या हो जाती है, अपने पाथ से विमुख हो जाती है, ठीक है। डेविएशन मतलब क्या होता है, विमुख होना, पाथ विमुख होना। तो क्या होता है, अलग अलग कलर्स हमको देखने को मिल जाती हैं, ठीक है। जैसे ये देख लो, क्रोमेटिक एबरेशन है, यहाँ पे व्हाइट कलर जा रहा था, हमने बीच में क्या लगा दिया, एक लेंस लगा दिया। अब ये क्या हो गया, ब्लू कलर अलग हो गया, रेड कलर अलग हो गया, ठीक है, दोनों के क्योंकि फोकल पॉइंट अलग अलग है, ठीक है। तो एबरेशन मतलब क्या होता है, असमान, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है एबॉलिश। एबॉलिश मतलब क्या होता है, समाप्त करना, ठीक है। हम किसी भी सिस्टम को या प्रैक्टिस को या किसी इंस्टीट्यूशन को जब एंड कर देते हैं, ठीक है, उसको समाप्त कर देते हैं, उसी को बोलते हैं abolish. Formally put an end to a system, practice और इंस्टीट्यूशन, उसी को बोलते हैं एबॉलिश, ठीक है। चीजों को क्या करना, समाप्त कर देना। आप एबॉलिश से याद रखो सती प्रथा, तो सती प्रथा को अब क्या कर दिया गया, एबॉलिश कर दिया गया, ठीक है। इसको एलिमिनेट कर दिया गया है, इसको रिपील कर दिया गया है, क्योंकि ये चीज अच्छी नहीं थी समाज के लिए, एक कुप्रथा थी, तो इसको क्या कर दिया गया, एबॉलिश कर दिया गया, ठीक है। तो फटाक से आप लोग जल्दी से बता दो कि एबॉलिश का पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या हो, ठीक है। एबॉलिश क्या है, तो समाप्त करना। देख रहे हो ये क्या सेंस दे रहा है, verb का, तो ये क्या है, एक verb है, ठीक है। अब साथ के साथ ये भी याद रखो कि वर्ड जो हम लर्न कर रहे हैं वो नाउन है या verb है या एडजेक्टिव है, पार्ट्स ऑफ स्पीच इसके साथ के साथ लर्न कर लो, ठीक है। अगर आपको पार्ट्स ऑफ स्पीच में दिक्कत आती है, नहीं समझ आता है, तो आप कमेंट करके बताना, मैं उसके लिए भी एक सेशन लाऊँगा। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है एबॉरिजिन्स। एबॉरिजिन्स मतलब क्या होता है, मूल निवासी, the original inhabitants of a country. किसी भी देश के जो ओरिजिनल इनहेबिटेंट्स होते हैं, जो वहाँ के मौजूदा लोग होते हैं, लोकल बोलते हो आप, जो वहाँ के लोकल लोग होते हैं, ठीक है, वही होते हैं क्या, मूल निवासी, ठीक है, एबॉरिजिन्स बोलते हैं, ओके। तो एबॉरिजिन्स की भी आप लोग पार्ट्स ऑफ स्पीच बता दो। तो ये क्या है, एबॉरिजिन्स क्या है, एक नाउन है, ठीक है। आप इसके सिनोनिम्स बोल सकते हो नेटिव। जैसे इसको देखो, अब देख के ही बता सकते हो कि ये कहाँ का मूल निवासी है। तो देख पा रहे हो कुछ ट्राइब्स वगैरह का, अफ्रीकन ट्राइब्स का है, तो ये कहाँ का मूल निवासी, अफ्रीका का, तो आपको पता चल जाएगा कि किस कंट्री का ये निवासी है। उसी को बोलते हैं एबॉरिजिन, जहाँ का कोई मूल निवासी होता है, ओरिजिनल इनहेबिटेंट। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं।
नेक्स्ट है एब्रीज। एब्रीज मतलब क्या होता है? संक्षिप्त करना, ठीक है। अभी इसके मैंने सिनोनिम से बताया था, एब्रेविएट करना, संक्षिप्त करना, प्रिसाइज करना, शॉर्ट करना, ठीक है। To shorten a piece of writing without losing the sense, ठीक है। शॉर्ट तो करना है लेकिन उसका सेंस क्या होना चाहिए, लूज नहीं होना चाहिए, ठीक है। कोई भी राइटिंग है या कोई इंफॉर्मेशन है, ठीक है, बहुत ही लंबा है, जैसे कि मान लो कि आपने कोई बुक लिखी या किसी के बारे में आप चाह रहे हो कि डिबेट करना है मुझे, उसके बारे में आपने जो प्रिपरेशन की वो 100-200 पेज की हो गई, लेकिन आप उतना ज़्यादा तो बोल नहीं सकते हो, ठीक है। तो आप क्या करते हो, उसको एक प्रिसाइज बनाते हो, ठीक है, प्रिसाइज नोट बनाते हो, उसी को बोलते हैं एब्रीज, संक्षिप्त करते हो, ठीक है, ताकि मेन पॉइंट भी वहां पे हो जाए और पूरी बात हम कह पाए कम शब्दों में। मान लो उसको आपने 10 पेज में कर दिया तो उसी को बोलते हैं एब्रीज करना, संक्षिप्त करना। जैसे ब्रिज का काम क्या है कि दो, अगर मान लो नदी के बीच बहुत दूरी है, आप, आपको घूम के ऐसे करके जाना पड़ेगा, ठीक है, जब तक नदी समाप्त नहीं होती आपको पूरा घूमना पड़ेगा, लेकिन हम उस पर ब्रिज बना देते हैं ताकि क्या हो जाए, वो चीज छोटा हो जाए, संक्षिप्त हो जाए, ठीक है। तो ऐसे याद रखना ब्रिज को रिलेट करके, ब्रिज मतलब क्या होता है, संक्षिप्त करना। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट वर्ड है एब्सर्ड। एब्सर्ड मतलब क्या होता है, बेतुका, ठीक है। कोई भी बात जिसका कोई सेंस ही नहीं हो, इलॉजिकल हो, रेडिकुलस हो, ठीक है, उसी को बोलते हैं बेतुका, एब्सर्ड। वाइल्डली अनरीजनेबल, इलॉजिकल और रेडिकुलस, इसी को बोलते हैं बेतुका। फटाक से आप लोग बता दो कि बेतुका का पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या हो, ठीक है। तो बेतुका का पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है, ये क्या है, एक नाउन, ठीक है। जैसे बच्चे को देखो, बच्चे क्या बोलते हैं, ठीक है, उनके बातों का कोई लॉजिक नहीं होता। जब छोटे बच्चे होते हैं ब्ला ब्ला करके बोलते हैं तो वो क्या होता है, एक बेतुका बात ही होती है, ठीक है, रेडिकुलस होता है, इलॉजिकल, उसका कोई लॉजिक होता नहीं है, ठीक है। आप इसको ऐसे ही याद कर सकते हो कि अब मेरे सर्द, सर्द से याद रखो कि सर में दर्द होने लगा, क्यों? क्योंकि तुम बहुत बेतुकी बातें कर लेते हो, इलॉजिकल बात कर रहे हो, रेडिकुलस कर रहे हो, ठीक है, कुछ रेडिकुलस बातें कर रहे हो, अब्सर्ड कर रहे हो, तो अब मेरे सर में दर्द होने लगा है क्योंकि तुम बेतुकी बातें करते हो। तो ऐसे आपको चीजें याद रखेगी। अब्सर्ड, अब सर में दर्द हो रहा है, क्यों? क्योंकि तुमने बेतुकी बातें को शुरू कर दिया है, ठीक है, कुछ इलॉजिकल अनरीजनेबल बात कर रहे हो। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है एक्सेलरेट। एक्सेलरेट मतलब क्या होता है, गति बढ़ाना, टू इंक्रीज द स्पीड। जब आप किसी भी चीज की स्पीड को बढ़ाते हो तो आप उसको क्या करते हो, एक्सेलरेट करते हो, ठीक है। ये तो आपको पता होगा, इसका पार्ट्स ऑफ स्पीच तो आप सभी को पता होगा कि ये क्या है, एक verb है।
ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है एकम्प्लाइस। एकम्प्लाइस मतलब क्या होता है? सह अपराधी। ठीक है, ऐसा व्यक्ति जो आपको हर जगह क्या करे, आपका पार्टनर हो, ठीक है, आपको हेल्प करे, कोई भी क्राइम हो, कोई भी चीज हो, उसमें आपको हेल्प करता है, जो कि मोरली रॉन्ग हो। ठीक है, आप बोल सकते हो a partner in a crime. ठीक है, a person who helps another to commit a crime और to do something morally wrong, a partner in crime, इसी को बोलते हैं अकम्प्लिस। ठीक है, सह अपराधी। फटाक से बता दो अकम्प्लिस का पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या होगा। तो इसका पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है, ये एक नाउन है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है अकाउंटेंट। अकाउंटेंट कौन होता है? मुनीम। पहले के जमाने में हम लोग उसे मुनीम कहते थे। ऐसा व्यक्ति, a person whose profession is to keep accounts, ऐसा व्यक्ति जिसका काम ही है कि जो भी बही खाता हो, लेखा जोखा हो, उसका क्या करे, हिसाब रखे, उसी को बोलते हैं अकाउंटेंट। ठीक है, बात कर लेते हैं पार्ट्स ऑफ स्पीच की। अकाउंटेंट का पार्ट्स ऑफ स्पीच फटाक से बता दो क्या है। तो ये क्या है, एक नाउन है। क्या है? तो नाउन है। ठीक है, आई होप आपको सारी चीजें क्लियर हो गई होगी। तो नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है एकॉस्टिक्स। एकॉस्टिक्स किससे रिलेटेड होता है? तो ध्वनि से। तो एकॉस्टिक्स क्या होता है? ध्वनि विज्ञान। ठीक है, स्टडी ऑफ साउंड्स को क्या बोलते हैं? एकॉस्टिक्स। देख पा रहे होंगे कि गिटार वगैरह बजता है तो उससे क्या होता है, सुरीली आवाज निकलती है, सुरीली ध्वनि निकलती है, तो उसी ध्वनि के स्टडी को बोलते हैं एकॉस्टिक्स। ठीक है, बात कर ले इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की। तो एकॉस्टिक्स का पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है, फटाक से बताना। तो ये क्या है, एक एडजेक्टिव। क्या है? एक एडजेक्टिव है। ये गुण बता रहा है, ध्वनि का विज्ञान। ठीक है, ये क्या है? एडजेक्टिव, विशेषता। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है एक्यूट। एक्यूट मतलब क्या होता है? बरी करना। ठीक है, जब आप किसी को बरी करते हो मतलब उसको दोष से मुक्त दे रहे हो, मुक्ति दे रहे हो कि वो अब गिल्टी नहीं है। ठीक है, नॉट गिल्टी, विंडिकेट, एक्सोनरेट, ठीक है, ये सब क्या है, इसके सिनोनिम्स है। To decide and state officially in court that somebody is not guilty of a crime. ठीक है, अब डिसाइड करते हो ऑफिशियली कोर्ट में बताते हो कि कोई भी व्यक्ति है वो क्या है, दोषी नहीं है इस क्राइम के लिए, उस अपराध के लिए वो दोषी नहीं होगा। ठीक है, उसको आप दोष मुक्त करते हो, उसी को बोलते हैं एक्विट। ठीक है, बरी करना। ठीक है, बात कर ले एक्विट के पार्ट्स ऑफ स्पीच की। तो इसका पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या होगा, इसका पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है, ये क्या है, verb है।
ठीक है, अब तुमने क्या कर दिया, क्विट कर दिया, छोड़ दिया, अपराध करना छोड़ दिया, मतलब कि अब तुम दोषी नहीं हो, ठीक है, अब तुमने बुरे काम करना छोड़ दिया। ऐसे याद रखो एक्विट, कि तुमने क्विट कर दिया, कोई भी चीज छोड़ दिया। क्यों छोड़ा? क्योंकि वो बुरी चीजें थी, जब बुरी चीजों को छोड़ोगे तो आपको क्या कर दिया जाएगा, बरी कर दिया जाएगा, आपको दोष मुक्त कर दिया जाएगा, क्योंकि आपने उस दोष को छोड़ दिया, ठीक है। तो आप ऐसे रिलेट करके चीजों को याद कर सकते हो। मैंने पिक्चर इसलिए दिया है कि ताकि आपको ध्यान में रहेगा, जब आप कोई भी चीज देखते हो तो वो चीज चाहे पिक्चर हो या फिर वीडियो क्लिप्स हो, तो वो आपके दिमाग में ज्यादा समय तक, लंबे समय तक रहता है, इसलिए मैंने इसके साथ उससे रिलेटेड पिक्चर डाल दिया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है एक्रोबैट। एक्रोबैट मतलब किसको बोलते हैं? तो जो कलाबाज हो, ठीक है, जो कलाएं दिखाता है, जिम्नास्टिक फिस्ट दिखाता होगा, उसी को बोलते हैं एक्रोबैट, ठीक है। बात कर ले इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की, फटाक से बताना कि एक्रोबैट का पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या होता है। तो एक्रोबैट कौन होता है? One who performs daring gymnastic feats, ठीक है, ऐसा व्यक्ति जो कि बहुत ही खतरनाक डेयरिंग जिम्नास्टिक हरकतें दिखाता है, कलाएं दिखाता है, हरकत तो नहीं बोल सकते, उसको कला बोल सकते हैं कि वैसी कला दिखाता है, उसी को बोलते हैं कलाबाज, ठीक है। तो एक्रोबैट का पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या हो जाएगा? तो ये क्या है, एक नाउन है, ठीक है। चलिए, देख पा रहे होंगे इस लड़की को क्या दिखा रही है, ये कला दिखा रही है, जिम्नास्टिक कला दिखा रही है, बहुत ही डेंजरस आर्ट परफॉर्म कर रही है, ठीक है, कला परफॉर्म कर रही है। चलिए नेक्स्ट है एक्रोनिम। एक्रोनिम क्या होता है? शब्दों के पहले अक्षरों से बना एक शब्द, ठीक है। बहुत सारे शब्द होते हैं, उसके पहले अक्षर से एक मीनिंगफुल जो शब्द बनता है, ठीक है, उसी को बोलते हैं एक्रोनिम। ऐसा नहीं कि कोई भी चीज बना दो वो एक एक्रोनिम होगा, नहीं, जिसका एक मीनिंग होगा, ठीक है। A word formed from the first letters of the words that make up the name of something, ठीक है, जिससे कोई एक नाम मिले, ठीक है, या कुछ अच्छा मिले, ठीक है, जिसका एक सेंस हो, जैसे कि यूनेस्को, ठीक है, United Nations Educational Scientific and Cultural Organisation के लिए एक नाम क्या है, यूनेस्को, ठीक है। जब आप इसको बोलते हो, पढ़ते हो, तो आपको एक मीनिंगफुल नाम मिलता है यूनेस्को, ठीक है, लग रहा है कि हाँ ये चीज हो सकता है। अब ये देखो UNHCR, ये तो नहीं लग रहा है, एक मीनिंगफुल सेंस नहीं दे रहा है, ठीक है, एक सेंस वाले वर्ड नहीं हो रहा है, ठीक है, कोई नाम नहीं बन रहा है, तो ये क्या है, एक्रोनिम नहीं है। ऑल्दो UNHCR आप लिख सकते हो, लेकिन ये एक एक्रोनिम नहीं है, ठीक है। जैसे ये देखो आप, ऑलवेज अ प्लेजर, ठीक है, तो ये सब क्या है, एक्रोनिम है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट है एक्रोफोबिया, मतलब ऊंचाई का डर। फोबिया मतलब क्या होता है? डर। फोबिया जो है वो रूट वर्ड है किसके लिए? फॉर फियर। फियर का रूट वर्ड है क्या? फोबिया। तो फियर ऑफ ग्रेट हाइट्स, जिसको ऊंचाई से डर लगता उसको क्या बोलते हैं? एक्रोफोबिया। ठीक है, ऊंचाई का डर होता है। जैसे आप बहुत ऊंची जगह पे जाओगे तो ऐसे चिल्लाने लगोगे कि नहीं नहीं मुझे अब नीचे जाना है, या फिर आपका सर घूमने लगेगा, चक्कर आने लगेंगे ज्यादा हाइट से। ठीक है, तो इसी को बोलते हैं एक्रोफोबिया, हाइट फोबिया भी बोलते हैं। तो बात कर लेते हैं एक्रोफोबिया के पार्ट्स ऑफ स्पीच की। तो इसका पार्ट्स ऑफ स्पीच बता दो फटाक से। तो ये क्या है? एक नाउन। ठीक है, नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है एक्ट। एक्ट मतलब क्या होता है? कार्य करना। ठीक है, to do something, to behave in a particular way, to perform a part in a play, film, function. ठीक है, एक्ट मतलब कार्य करना। ठीक है, या कोई आप रोल प्ले करते हो उसको भी एक्ट कहते हैं। ठीक है, किसी फिल्म में या फंक्शन में, ठीक है, कहीं थिएटर में करते हो तो उसको भी क्या बोलते हैं? एक्ट बोलते हैं। ठीक है, आप इस पिक्चर से चीजों को रिलेट कर सकते हो। ठीक है, ये क्या है? एक्ट है कि मैं अपने आप को क्यों समझ रही हूँ। मूवी क्या होता है? एक एक्ट ही होता है, और एक्ट्रेस क्या करती है? एक्टिंग करती है, इसलिए उसका नाम क्या होता है? एक्ट्रेस। ठीक है, तो ये सारी चीजें एक्ट से ही बनी है, एक्ट्रेस, एक्टिंग। ठीक, आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है एक्यूमेन। एक्यूमेन मतलब क्या होता है? कुशाग्र बुद्धि। ठीक है, कुशाग्र मतलब क्या होता है? जिसकी बुद्धि बहुत तेज हो, बहुत ही जल्दी कोई भी सही डिसीजन ले ले, कोई जजमेंट कर ले, उसी को बोलते हैं acumen. The ability to make good judgement and take quick decision, उसी को बोलते हैं एक्यूमेन। ठीक है, एक अच्छा मेन, ठीक है, एक्यूमेन, मेन याद रखना कि एक अच्छा मेन किसको मानेंगे? जो क्या करे, एक गुड जजमेंट करे और क्या करे, डिसीजन कुछ भी लेना हो तो बहुत जल्दी में ले। ठीक है, जैसे कि मेन जाते हैं कहीं शॉपिंग करने तो तुरंत डिसीजन लेते हैं कि हाँ मुझे ये शर्ट पसंद है, मुझे ये लेना है, और फिर निकल लेते हैं। लेकिन वहीं पे वुमेन जाती है तो उन्हें समय लगता है। तो आपको मेन बनना है, एक्यूमेन, मेन जैसा, अच्छे मेन जैसा बनना है, मतलब आपका जजमेंट अच्छा होना चाहिए, सही सटीक होना चाहिए और बहुत ही जल्दी आपको क्या करना पड़ेगा, डिसीजन लेना पड़ेगा। तो एक्यूमेन कुशाग्र बुद्धि। आप बोल सकते हो कि वो बंदा क्या शार्प है, क्लेवर है, बहुत ही बुद्धिमान है। ठीक, तो आज के लिए बस इतना ही। आज का क्लास आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में हमें बताएं कि आपको और क्या इंप्रूवमेंट चाहिए। क्या आप 20 वर्ड्स ही सीखना चाहते हैं या इससे भी ज़्यादा वर्ड्स मैं आपको एक क्लास में बताऊं, या 20 वर्ड्स ही सफिशियंट है। तो अपनी राय कमेंट्स में देना ना भूलें। ठीक है, और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें जिन्हें Blackbook की सारी वोकैब याद करनी एकदम आसान तरीके से। ठीक है, तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, टेक केयर।